दोसरा रोम की संस्कृति में पले बढ़े वे नो वे बदनसीब जो दुरुभाग्य से अपने को एक्सिडेंटल हिंदू कहते हैं कि योग्ध्या में जब राम लला का मंदिर का गागन हो रहा था तो महां पे नाजगाना चलना था अरे जिन्दगी भर तो यही कुमारा खांदान करता रहा राम लला का योग्ध्या दाम में फिर से दिराजमान होने पार लेकिन इन पदनसीब कॉंग्रेसियों को इससे भी नफरत है हाल ही में कॉंग्रेसांसद राहुल कांधी ने राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा समाहरों को लेकर जो विवादित बयान दिया था उस पर शुरू हुआ सियासी बवाद अभी थमा नहीं है उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधितिनाथ ने राहुल के उसी नाच गाने वाले बयान पर जोरदार पलटवार किया है वो भी उसी राज्य में जहां से कॉंग्रेस नेदा ने विवादित बोल बोले थे सूबे के सीम ने हर्याणा के हांसी विधान सभा छेत्र में आयोजित जनसभा में राहुल गान्धी का बिना नाम लिये कहा ये लोग कहते हैं कि आयोध्या में नाच गाना हुआ जिंदगी भर तुम्हारा खांदान यही करता रहा है ये लोग भारत के बाहर जाकर देश को कोचते हैं और खुद को एक्सिडेंटल हिंदू बताते हैं दोसरा रोम की संस्कृति में पले बढ़े वे नोग वे बदमसीब जो दुरुभाग्य से अपने को एक्सिडेंटल हिंदू कहते हैं मुख्य मंत्री योगी इतने भर से नहीं रुके उन्होंने खुले मंच से कॉंग्रेस सांसत को सुनाते हुए राम की संस्कृति और राम की संस्कृति का अंतर समझाया सीम ने कहा रामलला के आयोध्या धाम में फिर से बिराजमान होने पर इन बदनसीब कॉंग्रेसियों को नफरत हो रही है तरसल राहूल गांधी ने हर्याना के हिसार में एक रैली के दौरान कहा था कि राम मंदिर के उद्गाटन में अडानी, अमबानी और अमिताब बच्चन नजर आए लेकिन कोई किसान या मजदूर नहीं दिखा वहाँ बस नाच गाना हो रहा था आपने राम मंदिर खोला, सबसे पहले आपने राश्ट्रपती से कहा कि भाईया, आप आदिवासी हो, आप तो अंदर आई नहीं सकती अलाव नहीं आपको, उसके बाद अमिताब बच्चन को बुला लिया, अदानी को बुला लिया, अमबानी को बुला लिया, किसी एक मजदूर को नहीं आने दिया आपने किसी बढ़ाई को देखा, किसान को देखा, मजदूर को देखा, कोई नहीं यह वही बयान है जिस पर BJP के अने नेताओं समेश सीमयोगी राहुल पर बुरी तरह फायर हो गए हैं। उन्होंने कॉंग्रेस सांसत के स्थास उठके परिवार पर भी बहुत बड़ी टिपड़ी कर दी। इस टिपड़ी का कॉंग्रेस की तरब से कब जवाब आएगा वो तो पता रही लेकिन आप सीम के राहुल पर किये गए इस पलटवार पर क्या बोलेंगे कॉमेंट में ज़रूर बताएं